Mumbai शहर ख्वाबों का शहर है। यहाँ हजारों लोग रोज अपनी आंखों में सपने लिए आते हैं और कामयाबी के शिखर तक पहुँचते हैं। Mumbai में जो टिक गया समझो इतिहास लिख गया। एक बार जो यहाँ आया वो फिर कभी नहीं गया और जो गया वो Mumbai को भुला नहीं पाया। इसलिए इस शहर को माया नगरी कहते हैं। Mumbai शहर में कभी रात नहीं होती, इसलिए यह शहर कभी सोता नहीं। खास बात तो यह है कि Mumbai शहर ना कभी रुकता है और ना कभी थकता है। वहीं दिल्ली की बात करें तो यह शहर दिल वालों का, प्यार वालों का, समृद्ध संस्कृति और विरासतों का शहर है। दिल्ली भारतीय इतिहास की गवाह रही है, जिसने वैभव और आपदाएं देखी है। जिसने दिल्ली पर शासन किया उसने भारत पर शासन किया। दिल्ली वह हीरा है जिसके कई फलक हैं, कुछ चमकीले हैं और कुछ समय के साथ मैले हो चुके हैं। आप समझ गए होंगे कि हम Mumbai और दिल्ली दोनों शहरों की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, Mumbai और दिल्ली से जुड़े फैक्ट्स कंपैरिजन जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें और चाणक्य न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। एस्टेब्लिशमेंट। भारत की आर्थिक राजधानी Mumbai समुद्र के किनारे बसा हुआ है। इसका निर्माण छोटे-छोटे द्वीपों पर हुआ है। इन सभी द्वीपों को पुल द्वारा जोड़ा गया है। Mumbai भारतीय राज्य महाराष्ट्र की राजधानी है। इसका नाम हिंदू देवी दुर्गा के रूप मुंबा देवी के नाम पर रखा गया है। वहीं नई दिल्ली भारत की मुख्य राजधानी है, जो यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। दिल्ली को बसाने का श्रेय चंद्रबरदाई द्वारा रचित पृथ्वीराज रासो में तोमर वंश के राजा अनंगपाल को बताया गया है। कहा जाता है कि दिल्ली का नाम राजा ढिल्लू के दिलिका के नाम पर रखा गया। दिल्ली महाभारत काल में पांडवों की प्रिय नगरी थी, जिसे उस समय इंद्रप्रस्थ के नाम से जाना जाता था। पॉपुलेशन। Mumbai भारत की सबसे बड़ी आबादी वाला शहर है। साल 2011 में हुए जनगणना के अनुसार Mumbai की जनसंख्या 12.4 मिलियन थी, लेकिन साल 2019 में 24 मिलियन होने का अनुमान है। Mumbai में जनसंख्या घनत्व एक किलोमीटर के अंदर लगभग 20,700 लोग निवास करते हैं। वहीं दिल्ली भारत की दूसरी बड़ी आबादी वाला शहर है। साल 2011 में हुए जनगणना के अनुसार दिल्ली की आबादी 11 मिलियन थी, लेकिन साल 2019 में 17 मिलियन होने का अनुमान है।
दिल्ली में एक किलोमीटर के अंदर लगभग तीन हज़ार नौ सौ लोग निवास करते हैं। जीडीपी किसी भी राज्य का सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी उस राज्य का आर्थिक दर को दर्शाता है। आर्थिक राजधानी Mumbai भारत का सबसे अमीर शहर है। इसकी जीडीपी एक सौ तिहत्तर दशमलव आठ डॉलर बिलियन है। वहीं दिल्ली की जीडीपी भारत की सभी राज्यों की तुलना में ग्यारहवें नंबर पर आता है। इसकी कुल जीडीपी 110 डॉलर बिलियन है। हालांकि दिल्ली एशिया में सबसे तेजी से विकसित होने वाला शहर है। लिटरेसी रेट दोस्तों, कोई भी प्रांत विकसित तभी होता है जब वहाँ के लोग साक्षर होंगे। अगर Mumbai की साक्षरता दर की बात करें तो साल 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ की साक्षरता दर नवासी दशमलव सात तीन प्रतिशत है। इसमें पुरुष बानवे दशमलव पाँच छः प्रतिशत जबकि महिला छियासी दशमलव तीन नौ प्रतिशत है। वहीं दिल्ली की साक्षरता दर 2011 की जनगणना के अनुसार छियासी दशमलव दो एक प्रतिशत है। इसमें पुरुष साक्षरता दर नब्बे दशमलव नौ प्रतिशत जबकि महिला साक्षरता दर अस्सी दशमलव सात छः प्रतिशत है। Mumbai में कुल तेरह विश्वविद्यालय है जबकि दिल्ली में कुल एक सौ चौंसठ विश्वविद्यालय हैं। कार्स दोस्तों, देश का सबसे ज़्यादा कार घनत्व वाला शहर Mumbai है। Mumbai में दिल्ली से पाँच गुना ज़्यादा कारें चलती है। यहाँ हर एक किलोमीटर पर करीब 510 कारें चलती है, जबकि दिल्ली में प्रति किलोमीटर कारों की संख्या 108 है। Cost of living Mumbai प्रवासियों के रहने के लिहाज से भारत का सबसे महंगा शहर है। यह दुनिया का पचपनवें सबसे महंगा शहर है। Mumbai में रहने की लागत खर्च दिल्ली की तुलना में लगभग चार प्रतिशत अधिक है। अगर Mumbai में घर लेना चाहते हैं तो दिल्ली की तुलना में Mumbai में बावन प्रतिशत अधिक खर्च करना पड़ सकता है। Mumbai के सिटी सेंटर में वन बी एच के अपार्टमेंट का किराया पाँच सौ अड़सठ दशमलव एक चार डॉलर है, जबकि दिल्ली के सिटी सेंटर में वन बी एच के अपार्टमेंट का किराया दो सौ बयालीस दशमलव पाँच सात डॉलर है। ट्रांसपोर्टेशन Mumbai और दिल्ली दोनों शहरों ने अपनी अपनी परिवहन व्यवस्था से हर किसी का ध्यान आकर्षित किया है। Mumbai की लोकल ट्रेन यहाँ की लाइफ लाइन है। इसमें रोज औसतन दो दशमलव चार बिलियन मुसाफिर सफ़र करते हैं। ट्रेन के अलावा Mumbai में रोज़ाना लगभग 1800 बसें चलती है। वहीं दिल्ली मेट्रो दिल्ली की शान है। इसमें रोज औसतन दो दशमलव आठ मिलियन मुसाफिर सफ़र करते हैं।
दिल्ली परिवहन निगम दिल्ली की सरकारी जन परिवहन सेवा है। यह विश्व की सबसे बड़ी बस सेवा है जो पूर्ण रूप से संपीड़ित प्राकृतिक गैस यानी सीएनजी से चलती है। फूड्स। मुंबई और दिल्ली में कुछ ऐसे इलाके हैं जो फूड्स के लिए फेमस हैं। मुंबई में कोलाबा बड़े मियाँ, मुसाफिर खान गुलशन ईरान, हाजी अली जूस सेंटर, शिव सागर जुहू स्थित है। यह सब अर्बन तड़का के लिए प्रसिद्ध है। वहीं दिल्ली में पराठे वाली गली, चांदनी चौक की मिठाई, अशोका रोड पर बने आंध्र भवन की चिकन करी प्रसिद्ध है। तो दोस्तों, आज हमने आपको मुंबई और दिल्ली से जुड़े फैक्ट्स कंपैरिजन बताया। आशा है आपको पसंद आया होगा। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। नए वीडियो देखने के लिए चाणक्य न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। नमस्कार।